Hello friends, welcome to online study point. दोस्तों, आज इस वीडियो में आपके लिए लेकर आ गया हूँ इंडियन Geography यानी भारतीय भूगोल से मोस्ट इंपॉर्टेंट 50 क्वेश्चंस, 50 अत्यंत महत्वपूर्ण भूगोल से संबंधित देखेंगे। और ये काफ़ी सेलेक्टेड और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कुछ ऐसे प्रश्न होते हैं जो गवर्नमेंट exams में बार बार रिपीट होते हैं और कई बार ये पिछले कई exams में ये क्वेश्चन कई बार रिपीट हो चुके हैं। SSC, bank, रेलवे, आगामी जितने भी गवर्नमेंट exams, आप कोई भी गवर्नमेंट exams हो उसके लिए ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट होंगे, जरूर पूछे जा सकते हैं। इसलिए आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा, इग्नोर मत करिएगा, काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। चलिए, मैं Unacademy पर ही पढ़ाता हूँ दोस्तों, तो आप Unacademy का लर्निंग के प्ले स्टोर से डाउनलोड करके उसमें online study point search करके आप फॉलो कर सकते हैं। मैं अपने Unacademy प्रोफाइल की लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दिया हूँ दोस्तों, तो उस लिंक पर डायरेक्ट क्लिक करके फॉलो कर सकते हैं और वहाँ पे मेरे द्वारा बनाए गए वीडियोज़ आप बिल्कुल फ्री में देख सकते हैं। तो फॉलो कर लें प्ले स्टोर से Unacademy का ऐप डाउनलोड करके। और यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट करें, चैनल को Subscribe करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें ताकि आपको इसी तरह हर गवर्नमेंट exams से रिलेटेड डेली वीडियोज़ मिलती रहे। और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करके उत्साह ज़रूर बढ़ाएँ। चलिए, पूरा वीडियो बहुत ध्यान से ज़रूर देखिए। वायुयान उड़ती है, उड़ान भरती है, तो करेक्ट आंसर है समताप मंडल में, ठीक है, स्ट्रेटोस्फेयर में। वायुयान जो उड़ान भरती है इसमें समताप मंडल में। अगला प्रश्न है, सूर्य से निकलने वाली पराबैंगनी किरणों को अवशोषित करती है, आंसर है ओजोन परत यानी ओजोन मंडल। अगला क्वेश्चन है, संचार उपग्रह स्थित होती है, उत्तर है आयन मंडल में। संचार उपग्रह स्थित होती है वो आयन मंडल में स्थित होती है। अगला प्रश्न है, प्रशांत महासागर से चीन सागर की ओर चलने वाली चक्रवात को कहा जाता है, आंसर है टाइफून। प्रशांत महासागर से चीन सागर की ओर चलने वाली चक्रवात को कहा जाता है, answer typhoon. Next question, Kyrgyz जनजाति के रहने के आवास को क्या कहते हैं? उत्तर है युर्त। किर्गीज जनजाति के रहने का आवास को क्या कहते हैं? युर्त। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्कीमो प्रजाति के बर्फ का घर कहलाता है, आंसर है इग्लू। स्कीमो प्रजाति के बर्फ का घर क्या कहलाता है? इग्लू। अगला प्रश्न है, कर्क रेखा भारत में गुजरती है, इसका आंसर है आठ राज्यों से गुजरती है, राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। ठीक है, कर्क रेखा भारत में आठ राज्यों से होकर गुजरती है, राजस्थान, गुजरात, एमपी, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। अगला क्वेश्चन है, भूकंपी तरंग का सर्वप्रथम पता चलता है, इसका आंसर है अधिकेंद्र में। अगला क्वेश्चन है, क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का स्थान विश्व में है सातवां स्थान। ठीक है, एरिया वाइज बात करें तो भारत का जो वर्ल्ड में रैंक है वो सातवीं रैंक पर है। लक्षद्वीप में द्वीपों की कुल संख्या कितनी है? लक्षद्वीप में द्वीपों की कुल संख्या कितनी है? उत्तर है थर्टी सिक्स। कितनी? Thirty six. दोस्तों, इस वीडियो की Pdf फाइल आप हमारे telegram चैनल ज्वाइन करके वहां से आपको मिल जाएगी। telegram चैनल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए और उसमें online study point search करके आप वहां से ज्वाइन कर सकते हैं, या फिर वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया हूँ तो उस लिंक पर डायरेक्ट क्लिक करके आप telegram चैनल हमारे ज्वाइन कर सकते हैं और वहाँ पे दिए गए बहुत सारे पीडीएफ्स को आप बिल्कुल फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं।
अगला क्वेश्चन है, बांग्लादेश की सीमा से सटे भारतीय राज्य हैं तो मिजोरम, त्रिपुरा, असम, मेघालय तथा पश्चिम बंगाल। बांग्लादेश की सीमा सटे भारतीय राज्य कौन कौन से? मिजोरम, त्रिपुरा, असम, मेघालय तथा पश्चिम बंगाल। दोस्तों आपको बता दूं, यदि आप रेलवे Group D exam की तैयारी कर रहे हैं, एल बुक पब्लिशर द्वारा एक इंपॉर्टेंट Pdf फाइल तैयार की गई है। लिंक वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, उस लिंक पर क्लिक करके आप जो तो परचेज कर सकते हैं। मात्र तीस रुपये की बुक है, रिवीजन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। सत्रह सितंबर से आप सबको पता है रेलवे Group D exam start हो रहे हैं। और जिन लोगों ने बुक परचेज कर ली है, जिनको पासवर्ड की प्रॉब्लम आ रही है, तो मैं आपको बता दूं कि आपका पासवर्ड जो है दोस्तों वो आपके ईमेल में जो तो सेंड कर दिया गया है। सभी के पासवर्ड आप ईमेल जरूर चेक कर लें, ध्यान से चेक कर लें अपने ईमेल पर जो भी आपने ईमेल दिया था उस टाइम पर, ठीक है। तो ईमेल पे आपको सभी का पासवर्ड मिल जाएगा, आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अगला क्वेश्चन है, पाकिस्तान की सीमा से सटे भारतीय राज्य हैं। इसका उत्तर है गुजरात, जम्मू कश्मीर, पंजाब तथा राजस्थान। पाकिस्तान की सीमा से सटे भारतीय राज्य गुजरात, जम्मू कश्मीर, पंजाब तथा राजस्थान। अगला प्रश्न, म्यांमार की सीमा से सटे भारतीय राज्य हैं अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर तथा मिजोरम, ठीक है। म्यांमार की सीमा से सटे भारतीय राज्य अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर तथा मिजोरम। अगला प्रश्न है, चीन की सीमा से सटे भारतीय राज्य हिमाचल प्रदेश, उत्तरांचल, सिक्किम तथा अरुणाचल प्रदेश। अगला क्वेश्चन है, गंगा नदी को बांग्लादेश में कहा जाता है। उत्तर है पद्मा। गंगा नदी को बांग्लादेश में क्या कहा जाता है? पद्मा। अगला है, ब्रह्मपुत्र नदी को बांग्लादेश में कहा जाता है। इसका आंसर है जमुना। ब्रह्मपुत्र नदी को बांग्लादेश में जमुना कहा जाता है। जोग या गरसोप्पा जलप्रपात का नया नाम क्या है? महात्मा गांधी जलप्रपात। अगला क्वेश्चन है, भारत की प्रथम जल विद्युत परियोजना है। उत्तर है शिव समुद्रम जलप्रपात पर उन्नीस सौ दो में बनी थी, ठीक है। अगला प्रश्न है, पृथ्वी की ऊपरी परत कहलाता है। उत्तर है क्रस्ट यानी भूपर्पटी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर भारत में शीत ऋतु में वर्षा होती है। इसका आंसर है पश्चिमी विक्षोभ या जेट स्ट्रीम के कारण। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। ग्रीष्म ऋतु में चलने वाली तीव्र हवा को पश्चिम बंगाल में क्या कहा जाता है? उत्तर है काल वैशाखी। ग्रीष्म ऋतु में चलने वाली तीव्र हवा को पश्चिम बंगाल में काल वैशाखी कहा जाता है। अगला है, भारत में हरित क्रांति के जनक माने जाते हैं डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन। 1967-68 में जो है तो हरित क्रांति की शुरुआत की गई थी भारत में। अगला क्वेश्चन है, रबी फसल कौन कौन सी है? गेहूं, जौ, चना, मटर, सरसों, ठीक है। अगला है खरीफ फसल, धान, तिलहन, ज्वार, बाजरा तथा मक्का। अगला क्वेश्चन, नकदी फसल कौन सी है? आलू, मूंगफली, गन्ना तथा प्याज। नकदी फसल आलू, मूंगफली, गन्ना तथा प्याज। भारत का सबसे बड़ा सीमेंट उत्पादक राज्य कौन सा है? ये है राजस्थान। अगला क्वेश्चन है, भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह कौन सा है? इसका आंसर है मुंबई। भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह मुंबई है। भारत का सबसे गहरा बंदरगाह, उत्तर है विशाखापट्टनम, ठीक है। भारत का सबसे गहरा बंदरगाह है विशाखापट्टनम। ज्वालामुखी उद्गार यानी छिद्र कहलाता है क्रेटर। अगला प्रश्न है, नर्मदा और ताप्ती नदी के मध्य स्थित है। उत्तर है सतपुड़ा पर्वतमाला, ठीक है। नर्मदा और ताप्ती के मध्य स्थित है सतपुड़ा पर्वतमाला। अगला प्रश्न है, मकराना संगमरमर की खान स्थित है। उत्तर है राजस्थान में।
नेक्स्ट है, इलायची पहाड़ी स्थित है केरल में। इलायची पहाड़ी कहाँ स्थित है? केरल में। अगला क्वेश्चन है, पोंग और थीन बाँध ये कहाँ स्थित है? तो पोंग बाँध जो है ब्यास नदी पर और थीन बाँध रावी नदी पर स्थित है। अगला प्रश्न, सबसे उत्तम श्रेणी का कोयला है? उत्तर है एंथ्रासाइट। सबसे उत्तम श्रेणी का जो कोयला है एंथ्रासाइट है। अगला प्रश्न, तीन जनवरी को सूर्य और पृथ्वी के बीच की दूरी न्यूनतम होती है जो कहलाता है? उत्तर है उपसौरिक यानी पेरीहिलियन। अगला है, चार जुलाई को सूर्य और पृथ्वी के बीच की दूरी अधिकतम होती है जो कहलाता है अपसौरिक एपिहिलियन। अगला क्वेश्चन है, दो देशांतर रेखाओं के बीच की दूरी को कहा जाता है? उत्तर है गोरे। अगला प्रश्न है, जीरो अंश अक्षांश और जीरो अंश देशांतर रेखा स्थित है? उत्तर है अटलांटिक महासागर में। अगला क्वेश्चन है, कर्क रेखा, विषुवत रेखा एवं मकर रेखा तीनों गुजरती हैं अफ्रीका महादेश से, ठीक है। अगला प्रश्न है, 45 डिग्री से 66 डिग्री उत्तरी और दक्षिणी अक्षांशों के मध्य का भाग कहलाता है? उत्तर है शीतोष्ण कटिबंध, ठीक है। पैंतालीस डिग्री से साढ़े छियासठ डिग्री उत्तरी और दक्षिणी अक्षांशों के मध्य का भाग क्या कहलाता है? शीतोष्ण कटिबंध। अगला है, चंद्रमा पृथ्वी की एक परिक्रमा करता है? उत्तर उनतीस दिन बारह घंटे में। चंद्रमा पृथ्वी की परिक्रमा करता है उनतीस दिन बारह घंटे में। पृथ्वी का ऊपरी भाग यानी भूपर्पटी बना है? उत्तर है बेसाल्ट चट्टान से। पृथ्वी का जो ऊपरी भाग है भूपर्पटी बेसाल्ट चट्टान से। नेक्स्ट है, पृथ्वी के नीचे जाने पर प्रति बत्तीस किलोमीटर गहराई पर तापमान बढ़ता है एक डिग्री सेल्सियस। अगला क्वेश्चन है, लोहा का सर्वाधिक मात्रा होती है? उत्तर है बेसाल्ट चट्टान में। अगला प्रश्न है, आगरा का किला तथा दिल्ली का लाल किला बना है बलुआ पत्थर से। अगला क्वेश्चन है, खनिज तथा कोयला पाया जाता है अवसादी चट्टान में। खनिज तेल तथा कोयला पाया जाता है अवसादी चट्टान में। अगला क्वेश्चन है, चूना का पत्थर का कायांतरित रूप क्या है? संगमरमर। चूना पत्थर का कायांतरित रूप संगमरमर। इटली का एटना तथा स्ट्राम्बोली ज्वालामुखी है सक्रिय ज्वालामुखी। इटली का एटना तथा स्ट्राम्बोली ज्वालामुखी सक्रिय ज्वालामुखी। जापान का फ्यूजियामा ज्वालामुखी प्रसुप्त ज्वालामुखी है। अगला प्रश्न है, अफ्रीका का किलिमंजारो ज्वालामुखी शांत ज्वालामुखी। अगला है, विश्व का सबसे ऊंचा ज्वालामुखी कोटोपैक्सी इक्वाडोर। ठीक है, विश्व का सबसे ऊंचा ज्वालामुखी कोटोपैक्सी जो कि इक्वाडोर में स्थित है। भूकंप की तीव्रता मापी जाती है, उत्तर है रिक्टर पैमाने पर। नेक्स्ट है, संयुक्त राज्य अमेरिका के येलोस्टोन पार्क स्थित है, तो स्थित है ओल्ड फेथफुल गेसर। ठीक है, संयुक्त राज्य अमेरिका के येलोस्टोन पार्क में क्या स्थित है? ओल्ड फेथफुल गेसर। तो ये थे Geography के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर जरूर करें। यदि आपको इसका नेक्स्ट पार्ट चाहिए तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं आप लोग। यदि आपको पसंद आई है तो इस वीडियो को शेयर कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में बताएं तो मैं आपको नेक्स्ट पार्ट कल जो है तो अपलोड कर दूंगा। ठीक है, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you.